हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rajasthan history official YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं राजस्थान की जनसंख्या, और राजस्थान की जनसंख्या में जो है हम ज़्यादा डीपली नहीं जाने वाले हैं, उन्हीं आंकड़ों के बारे में चर्चा करेंगे जहां से आपके जो है एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप हो सकता है। तो प्लीज़ इस वीडियो को जो है पाँच छः मिनट तक जो है धैर्य बनाकर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी जो है हेल्पफुल होने वाला है, और यहाँ से एक दो क्वेश्चन डेफिनेटली आपको पता है जनगणना से पूछे ही जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पुलिस वालों जिनका जो है सात और आठ को एग्जाम है उनके लिए तो ये वीडियो डेफिनेटली जो है यूजफुल होने वाला है। अगर आपने जनसंख्या पढ़ी है तो अच्छी बात है, आपका रिवाइज हो जाएगा। नहीं पढ़ी है तो कोई दिक्कत नहीं, इस वीडियो को गौर से देखेंगे तो डेफिनेटली आपके जो है एक दो क्वेश्चन निकल जाएंगे। सबसे पहले राजस्थान की कुल जनसंख्या बात करें 2011 की जो है जनगणना के अनुसार तो जो है छः करोड़ पिचासी लाख अड़चास हज़ार चार सौ सैंतीस थी। लेकिन ये आपसे कोई नहीं पूछेगा ये आंकड़ा, ये ध्यान रखना। राजस्थान का जो है शहरी जनसंख्या यानी कुल जनसंख्या का प्रतिशत कितना है, अगर आप मानकर चलो कुल हमारे पास जो है चौबीस जो है सौ लोग हैं, तो यहाँ से जो है शहर में राजस्थान में सिर्फ जो है चौबीस यानी आप मानकर चलो चौबीस नौ है तो पच्चीस लोग जो है राजस्थान में जो है शहरों में रहते हैं और पिछहत्तर लोग ऐसे हैं जो गांव में रहते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, जो है पच्चीस पिछहत्तर का जो है आंकड़ा है, यानी जो है शहर में जो है लगभग पच्चीस लोग निवास करते हैं और ग्राम में जो है पिचहत्तर के आसपास जो है निवास करते हैं। तो ये कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आपके दो क्वेश्चन सॉल्व हो गए। तो ग्रामीण जनसंख्या का जो है प्रतिशत आपसे पूछ सकता है तो पिचहत्तर रहेगा, और जो है शहरी जनसंख्या का पूछ ले तो पच्चीस रहेगा। अच्छा, सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों की बात करें तो सबसे पहले आपका आंसर रहेगा ये जो है रियासत काल से जयपुर जो है जनसंख्या के आधार पर आपको पता है जब एकीकरण हुआ था तब भी जो है जयपुर बड़ा था और अभी भी जो है जयपुर बड़ा है, और इसका जो है जनगत जनघनत्व भी जो है ज़्यादा है, क्योंकि जनसंख्या ज़्यादा होगी तो जनघनत्व भी ज़्यादा होगा। तो यहाँ से आपके दो क्वेश्चन पुटअप हो रहे हैं। एक तो जनगणना की दृष्टि से सबसे बड़ा राजस्थान का जिला जो है जयपुर है, ये आपसे तथ्य कोई नहीं पूछेगा कितने लाख है, ये कोई नहीं पूछेगा। उसके बाद सेकंड अगर आपसे पूछ ले, हाँ इन तीन चार जिलों में से कंफ्यूज कर सकता है आपको, तो जयपुर के बाद जोधपुर सबसे बड़ा है जनसंख्या की दृष्टि से, उसके बाद अलवर है, उसके बाद नागौर है, उसके बाद भरतपुर है। इन पांच जिलों का आप ध्यान रखेंगे। तो हो सके तो इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक बना लो या फिर जो है आप जो है ऐसे ही याद रख लो, जयपुर, जोधपुर, अलवर, नागौर, उदयपुर, ये जो है जनसंख्या की दृष्टि से टॉप फाइव जिले हैं। अच्छा, अब जो है सबसे अधिक जनसंख्या की बात हो गई, सबसे कम जनसंख्या की बात करें तो इन पांच जिलों को भी आप ध्यान रखेंगे। तो यह है जैसलमेर, जैसलमेर सभी को पता है क्षेत्रफल में बड़ा है लेकिन जनसंख्या यहाँ पर सबसे कम रहती है राजस्थान की। जैसलमेर जो है जनसंख्या में सबसे कम है। उसके बाद जो है प्रतापगढ़ आता है, उसके बाद सिरोही आता है, उसके बाद बूंदी आता है, उसके बाद राजसमंद आता है। अच्छा, तो जैसलमेर आपको पता हो गया कि जो है ये सबसे कम जनसंख्या यहाँ पर है। उसके बाद नया जिला बना है प्रतापगढ़, तो इसमें भी कम ही होगी, तो ये सेकेंड जो है कम जनसंख्या वाला जिला है। उसके बाद सिरोही, सिरोही जो है ठंडी जगह है तो वैसे भी कम होगी, तो ये थर्ड नंबर पर आ गया। उसके बाद बूंदी, तो ये आप जो है थोड़ी सी ट्रिक बना लेना, बूंदी हमें पसंद नहीं है। बात करें तो इन पांच जिलों की हमने जो है सबसे अधिक जनसंख्या वालों की बात कर ली, कम जनसंख्या की बात कर ली, तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला जयपुर हो गया हमारा और सबसे छोटा जैसलमेर हो गया। अच्छा, सर्वाधिक शहरी जनसंख्या ये भी जयपुर में ही, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और न्यूनतम शहरी जनसंख्या अगर आपसे पूछ लेना तब आपका आंसर प्रतापगढ़ रहेगा, नहीं कि जैसलमेर। ध्यान रखना, सबसे कम जनसंख्या यानी शहरों में निवास करती है तो वो प्रतापगढ़ के शहरों में सबसे कम जनसंख्या निवास करती है राजस्थान में। अच्छा, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या तो ये भी जयपुर में, और सर्वाधिक जो है शहरी जनसंख्या ये भी जयपुर में, लेकिन सबसे जो है ग्रामीण जो कम है वो जैसलमेर में, ध्यान रखना गाँव में जैसलमेर में कम निवास करती है, तो ये तथ्य आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, वह जिला जिसकी जो है कुल जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करता है तो डूंगरपुर है, ध्यान रखना। डूंगरपुर में जो है तिरानवे प्रतिशत यानी सौ में से तिरानवे लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, गाँव में निवास कर रहे हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और वह जिला जिसकी कुल जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत जो है शहरों में निवास करता है तो कोटा, कोटा में जो है सौ में से साठ लोग ऐसे हैं जो शहरों में रहते हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे। Video पसंद आ रहा है तो लाइक कर दे, कोई दिक्कत नहीं है, आपका सिंगल पैसा वेस्ट नहीं होने वाला। अच्छा, जितने भी जो है स्टडी ग्रुप है आपके, जितने व्हाट्सअप फेसबुक है, उनमें एक बार जो है इस Video को शेयर जरूर कर दे। बाकी आपको टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहाँ पर मैंने महिला बाल विकास टेलीग्राम पर जो बहुत सारे पीडीएफ नोट्स डाले हैं, कल भी डाले थे जो है महिला और बाल विकास की और जो है करंट की वार्षिक अंक, जिसमें आपको राजस्थान करंट भी दिया हुआ है और जो इंडिया करंट भी दिया हुआ है, तो प्लीज़ एक बार चेक इन जरूर कर ले और वहाँ भी हमारे परिवार को फॉलो कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहीं जिला दर्शन अभी भी आपके पास टाइम है, तैंतीस जिलों का फटाफट रिवीजन कर सकते हैं तीन चार घंटों में। मैंने आपको जो है शॉर्ट टाइम में बहुत सारा मैटर दे रखा है। बात आती है दस की जो है वृद्धि दर की। अच्छा, दो हज़ार एक और दो हज़ार ग्यारह में आपको पता है जनगणना होती है हर दस साल में, और जो है सबसे पहले लॉर्ड मेयो के काल में हुई थी दस की जनगणना जो है रिपन के काल में स्टार्ट हुई थी, अठारह सौ बहत्तर में जनसंख्या जो है जनगणना स्टार्ट हुई थी, तो ये सब आपको पता है। तो ये दस वर्षों में जैसे जो है दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह में जनसंख्या वृद्धि, तो ये ध्यान रखना इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत थी। कितनी थी? इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत थी। और जो है ग्रामीण जनसंख्या में वृद्धि उन्नीस प्रतिशत से और जो है शहरों में थी उनतीस, उन्नीस उनतीस, कोई दिक्कत नहीं है। और सर्वाधिक दस के वृद्धि दर वाले जिले, तो ये ध्यान रखना अभी हम जो है इस जो है दशक की बात कर रहे हैं जहां पर गणना हुई है, यानी दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह की हम, हम जनगणना पढ़ रहे हैं, और दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह में कितनी जनसंख्या बढ़ी है ये आपसे अगर आपसे पूछ ले कि इस दस के वृद्धि दर में सर्वाधिक जो है वृद्धि किस शहर की रही है और सबसे कम किसकी रही है, तो सबसे जो है सीधा सीधा पूछ ले तो गांव में जो है उन्नीस प्रतिशत दर बढ़ी है, इन, मतलब इन दस सालों में उन्नीस प्रतिशत जो है जनसंख्या है वो गांव में जो है ज़्यादा हुई है उन्नीस, और शहरों में कितनी हुई है? शहरों में उनतीस प्रतिशत अधिक हुई है। अच्छा, अब बात आती है पांच जिलों की जहां पर जो है सबसे अधिक जो है वृद्धि दर हुई है, तो उनमें आपको जो है बाड़मेर नाम आएगा। सबसे पहले बाड़मेर में कितनी वृद्धि हुई है इन दस सालों में, तो बत्तीस, यानी बत्तीस लोग और नए जुड़ गए, और जैसलमेर में इकतीस, और उसके बाद जोधपुर में सत्ताईस प्रतिशत, और जो है बांसवाड़ा में छब्बीस प्रतिशत, और जो है जयपुर में भी छब्बीस।
अब बात आती है, ये पांच जिले तो हो गए यहाँ पर जो सर्वाधिक दस की वृद्धि दर हुई है, लेकिन जो है न्यूनतम पांच जिले तो गंगानगर, गंगानगर में जो है दस ही प्रतिशत हुई है। अच्छा, गंगानगर के बाद जो है ग्यारह प्रतिशत हुई है झुंझुनू में, और समथिंग बारह के आसपास पाली में हुई है, और बूंदी में पंद्रह और चित्तौड़गढ़ में सोलह। तो ये पांच जिले आप ध्यान रखेंगे जहां पर जो है इन दस सालों में जो है सबसे कम वृद्धि हुई है जनसंख्या में, यानी कुल मिलाकर ये बंदे काम करते हैं। बात करें 2001 से 2011 के दौरान जो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला, तो अब मैंने आपको बता ही दिया है जो है बाड़मेर, बत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत जनसंख्या में इजाफा किया इसने दस सालों में। और वहीं जो है न्यूनतम तो गंगानगर अभी हमने बात की है, दस ही प्रतिशत लोग बढ़े हैं। बात आती है 2001 से 2011 के दौरान जो सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला, यानी ऐसा कौन सा जिला है जिनके गांव में जो है सर्वाधिक वृद्धि हुई है, तो जैसलमेर आपका आंसर रहेगा। Very very most important, examiner कहीं से भी पूछ सकता है। तो जैसलमेर में जो है चौंतीस लोग गांव में नए, यानी हर जो है इन दस सालों में चौंतीस प्रतिशत जो जनसंख्या है वो बढ़ गई है जैसलमेर के गांव में, तो ये आप ध्यान रखना। लेकिन जो है न्यूनतम यानी सबसे कम ऐसा कौन सा जिला है जहां पर जो है गाँव में वृद्धि हुई है, तो कोटा, जहां पर जो है छः पॉइंट एक जो है प्रतिशत ही वृद्धि हुई है। कोटा में वैसे भी जो है चालीस प्रतिशत जो है चालीस प्रतिशत जो है जनसंख्या निवास करती है, हमने पहले भी बात की है। इसमें कोटा में अधिकतर शहरों में लोग निवास करते हैं, तो इसका जो है न्यूनतम जो है ग्रामीण जनसंख्या वृद्धि दर वाला भी यही जिला रहेगा। अच्छा, 2001 से 2011 के दौरान सर्वाधिक जो है शहरी जनसंख्या वृद्धि वाला जिला कौन सा है, तो अलवर है। इसमें जो है पचास प्रतिशत जनसंख्या और ऐड हो गई, यानी इन दस सालों में। बात करें 2001 से 2011 के दौरान न्यूनतम शहरी जनसंख्या वृद्धि वाला दर वाला जिला, यानी ऐसा कौन सा जिला है जहां पर जो है शहरों में कम वृद्धि हुई है इन दस सालों में, तब आपका आंसर रहेगा डूंगरपुर। यहां पर सिर्फ जो है नौ के आसपास प्रतिशत बढ़े हैं। अच्छा, जनसंख्या घनत्व कितना है राजस्थान का, सभी को पता है दो सौ। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले जिले अगर बात करें तो जो है सबसे पहले हम जयपुर का ही नाम लेंगे, और सबसे कम अगर बात आ जाए तो जैसलमेर। जैसलमेर में सिर्फ सत्रह ही लोग हैं जो एक किलोमीटर में निवास करते हैं। वहीं जो है छह सौ के आसपास पहुंच गया जनसंख्या घनत्व जयपुर का। अब पांच जिले देख लेते हैं जिनका जो है जनघनत्व अधिक है। तो जयपुर मैंने आपको बता दिया फर्स्ट रैंक पर आता है पाँच सौ पचानवे के साथ, उसके बाद भरतपुर आ जाता है पाँच सौ तीन के साथ, दूसरे नंबर पर दौसा आ जाता है पौने पाँच सौ यानी लगभग चार सौ सत्तर पिस्तर के आसपास तीसरे नंबर पर, और अलवर आ जाता है चौथे नंबर पर चार सौ अड़तीस के साथ, और धौलपुर आ जाता है तीन सौ तिरानवे के पास। बात करते हैं न्यूनतम जन घनत्व वाले जिलों की, तो जैसलमेर में सत्रह है, अठहत्तर है, बीकानेर में जो है बानवे है, बाड़मेर बानवे, बीकानेर में अठहत्तर और चूरू में एक सौ उनचास और जोधपुर में एक सौ इकसठ। तो ये टॉप फाइव जिले हैं जहां पर जो है कम लोग निवास करते हैं, इनका क्षेत्रफल अधिक है लेकिन जनसंख्या कम निवास करती है। न्यूनतम जनघनत्व का यही मतलब होता है। बात करते हैं लिंगानुपात की, यानी कितने पुरुषों के यानी हजार पुरुषों में जो है स्त्रियां कितनी हैं, तो ये बात आती है लिंगानुपात। बात करें तो ये जो है प्रति हजार पुरुषों पर जो है महिलाओं की संख्या होती है। कुल मिलाकर राजस्थान का 928 लिंगानुपात है। कितना है? 928, 928, 928, ये पूछा जा सकता है। अच्छा, शहरी लिंगानुपात की बात करें तो 914 है, 914 है। और ग्रामीण लिंगानुपात शहर के जो है लिंगानुपात के जो है जो है मुकाबले में जो है अधिक है। यहाँ पर जो है यानी लड़कियाँ ज़्यादा हैं शहर के मुकाबले गाँवों में। यहाँ पर जो है हज़ार लड़के हैं तो 933 लड़कियाँ भी है, लेकिन शहर में हज़ार लड़के हैं तो कुल मिलाकर 914 ही लड़कियां हैं। तो दिक्कत कहाँ है? शहरों में है। अच्छा, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला अगर आपसे पूछ ले तो राजस्थान में नौ सौ चौरानवे महिला यानी लड़कियां महिला एक ही बात है, हज़ार पुरुष है तो जो है नौ सौ चौरानवे जो है डूंगरपुर में जो है महिलाएं हैं। तो कुल मिलाकर डूंगरपुर की स्थिति राजस्थान में टॉप पर आती है महिलाओं या लड़कियों के मामले में। अच्छा, सबसे कम लिंगानुपात तो ये चिंता का विषय है धौलपुर के लिए। किसके लिए? धौलपुर के लिए। यहाँ पर हज़ार पुरुष तो है लेकिन जो है महिलाएं कितनी हैं? सिर्फ आठ सौ छियालीस है। अब बात करते हैं सर्वाधिक लिंगानुपात यानी जहां पर सबसे अधिक महिलाएं हैं यानी हज़ार पुरुषों की तुलना में अधिक महिलाएं, ऐसे पांच जिले आपसे पूछे जा सकते हैं। डूंगरपुर हमने बात कर ही लिए एक नंबर पर है। उसके बाद राजसमंद 990 के साथ दूसरे नंबर पर है और पाली तीसरे नंबर पर है, नौ सौ सत्तासी महिलाएं यहाँ पर। प्रतापगढ़ में नौ सौ तिरासी है और बांसवाड़ा में कितनी है? 980। कोई दिक्कत नहीं है, याद हो जाएगा इसलिए। और न्यूनतम लिंगानुपात वाले पांच जिले अब बात आती है तो धौलपुर हमने पहले ही बात की, यहाँ पर सिर्फ आठ सौ छियालीस ही है। जैसलमेर में आठ सौ बावन है, करौली में आठ सौ इकसठ है और भरतपुर में आठ सौ अस्सी और गंगानगर में आठ सौ सत्तासी। और सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला अगर ग्रामीण क्षेत्र में पूछ लेना तो पाली है। ध्यान रखना, पाली में एकमात्र ऐसा जिला है जहां पर गांवों में जो है महिलाएं अधिक है पुरुषों की तुलना में, एक हज़ार तीन महिलाएं हैं और पुरुष कितने हैं? एक हज़ार ही है। ध्यान रखना, राजस्थान का नौ सौ अट्ठाईस है, पूरे राजस्थान का है वो तो ओवरऑल। अगर सिर्फ आपसे यही पूछ ले कि राजस्थान में किस जिले का ग्रामीण क्षेत्र में लिंगानुपात जो है पुरुष के मुकाबले जो है महिलाओं का अधिक है, यानी महिलाएं अधिक है पुरुषों के मुकाबले, तब आपका आंसर रहेगा पाली। कितनी? पाली। तो ए एक हज़ार तीन पाली। तो ये जो है एक हज़ार तीन महिलाएं हैं पुरुषों के मुकाबले, यानी तीन महिलाएं एक्स्ट्रा चल रही है पाली में, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला ग्रामीण क्षेत्र में अगर आपसे पूछ ले तो भी धौलपुर ही रहेगा आपका आंसर। यहाँ पर आठ सौ इकतालीस ही महिलाएं हैं। अच्छा, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला शहरी क्षेत्र में टोंक है, नौ सौ पिचासी महिलाएं हैं यहाँ पर हजार पुरुषों के मुकाबले। सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला शहरी क्षेत्र में, तब आपका आंसर रहेगा जैसलमेर, क्योंकि यहाँ पर आठ सौ सात ही महिलाएं हैं और शहरों में निवास कितने करते हैं? हज़ार पुरुष। तो ये कुछ महत्वपूर्ण आंकड़े थे, पूरा जो निचोड़ था जनसंख्या का आपके लिए मैंने पेश किया है, टाइम निकाला है। तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि वीडियो कैसा लगा, आपको कुछ समझ में आया नहीं आया, कोई भी इस वीडियो के बारे में राय है तो प्लीज़ दे दीजिएगा। और ये जो है डेफिनेटली ये जो है वीडियो आपके एक या दो क्वेश्चन सही करवा के जाएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को गौर से देखने के लिए और एंड तक देखने के लिए धन्यवाद आपका। बाकी टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई, जहाँ से आप पीडीएफ नोट्स, महिला बाल विकास के सारे कंप्यूटर वगैरह सब आपको मिल जाएगा एक ही जगह। जिला दर्शन की भी जो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। पढ़ते रहिए, हार्डवर्क करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।